बिसमिल्ला रहुमान रहीम, अस्सलामुलेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूँ काशिफ बलूच, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है सौफ़वेर्स, तो सौफ़वेर्स पे बात करते हैं, सबसे पहले हम समझते हैं सौफ़वेर्स की डाफिनिशन को, तो सौफ़वेर्स की डेफिनिशन जो है, वो यह है, सेट अफ इंस्ट्रक्शन गिवन तो दा कम्प्यूटर तो प्रफॉर्म स्पैसिफिक टास्क, किसी खास काम पे प्रफॉर्म करने के लिए जो प्रोग्राम्स इस्तिमाल की जाते हैं, अब हम समझते हैं कि सौफ़वे मुझूद है और सौफ़वेर्स नहीं है, तो हाडवेर हमारा किसी काम के नहीं है, इस मीज के हमारा कम्प्यूटर जो है, वो कंसिस्ट करता है दो चीजों पे, सौफ़वेर्स और हाडवेर्स पे, सौफ़वेर्स को हमने क्या है, दो हिस्सों में, पहला हिसा हमारा होता है पहली टाइप जो हिसकी है वो system softwares, दूसरी है हमारे पास application softwares, system softwares क्या है, system softwares को समझ लिते हैं सबसे पहले, system softwares हमारे पास यह manage करते हैं हमारे computer के hardware को, operations को, यानि कि hardware जो operate कर रहा है, जो काम perform कर रहा है, उसके operations को जो manage करेंगे, वो हमारे system softwares कहलाएंगे, like that यह समझ दीजिये, कि जैसे हमने कोई नई device add की computer के अंदर, तो उसके लिए एक specified software चाहिए, जो कि उसको manage करेंगे, जो कि उसको चलाएंगे, जैसे हमने printer को add किया, तो printer के लिए हमें उसके software चाहिए, उसके system software चाहिए, ताकि वो चल सके, हमारे पास printing के command भेजी हमने, 10 pages हमने printing के लि लग जाएंगे, फिर इस तरह one by one print होंगे, जो क्यों में लगे, जो buffer हुए, वो किस वजा से हुए हमारे पास, system software के वजा से हुए, हमने data जो write किया, save किया, आपकी scanडी storage के उपर, like that हमने hard disk के उपर store किया, हमने उसको USB flash drive के उपर store किया, किसी भी scanडी storage के उपर store किया, तो और हमारे लिए हमारे काम के काबल बनाया computer को desktop ला कर, यह सारे के सारे काम किस के वजा से हो रहे है हमारे system software किस वजा से हो रहे है, example में बात करता हूँ चलो, तो हमारे पास operating system सारे के सारे system software के लाते है, operating system software की सिर्फ इतनी से बाब बताऊंगा, जो हम Windows यूज़ करते हैं, जैसे हम Mac यूज़ करते हैं, Apple का हम Laptops के उपर जो software यूज़ कर रहे होते हैं, वो हमारे system software के लाते हैं. इस तरह आप दूसरी टाइप पर चलते हैं, application softwares पर. तो application softwares क्या हैं? application softwares वो हैं, जो के user के लिए की जाती हैं. यूज़र जिनको परफॉर्म करता है, यूज़र के लिए जो ज़रूरी हैं. लेकिन हमने application softwares को दो हिसों में आगे categorize किया हैं. एक हमारे पास packages softwares, दूसरे हैं हमारे पास customized softwares. Customized softwares also known as custom built softwares. Customized softwares को custom built software क्यों कहते हैं? Custom हमारा लफ्स निकला है customer से. Built जो खास customer के लिए बनाया जाएंगे, वो हमारे custom built software के लाएंगे. Customized software के लाएंगे. Specified काम के लिए. Like that, के मेरा एक business है. Like that, हम यूँ समयलें, कि medical store है मेरा, या मेरी कोई shop है. तो मैंने उसके लिए उसका database को manage करना है. मेरे पास जो customer आए, उसको bill मिले. रात को जब मैं close करूँ, तो मुझे पता हो कि आज की मेरी sale कितनी हुई है, मेरी income कितनी हुई है, मेरे expenditures कितने हुई है. मंत के बाद में देख सकूँ, कि मेरे पास कितना मुझे profit हुआ और या कितना मुझे loss हुआ. यह किस वज़ासे हुआ हम पता चलेगा हमे? Customized software से पता चलेगा. आप समाझेते हैं, packaging softwares के लिए. Packages softwares जो हैं, हमारे पास हर बंदे के लिए है, journal purpose लोगों के लिए है. जैसे कि customized softwares हमारे पास special purpose लोगों के लिए थे, यह हमारे पास general purpose लोगों के लिए है. वह हमारे प्रेज्ट वर्ड बजाते खुद क्या है एक application software निके टेक्स्ट वाले जो software है हमारे पास packages software है मारे पास Microsoft Excel accounts को manage कर रहे है पूरी word में उस पे काम किया जा रहा है तो यह हमारे पास क्या है packages software है मुझे presentation देने की जूद पढ़ती है आपको presentation देने की जूद पढ़ती है marketing वालों को presentation देने की जूद पढ़ती है तो हम powerpoint के इस्तिमाल करते है हमें graphics के काम करना पढ़ता है तो coral draw पे काम करते हैं बहुत सारी company में market के अंदर लोग जो है कि हमारे पास available हैं हमने उनको उठाना है और हमने उनको इस्तिमाल कर लेना है इसीतार हम समझते हैं कि इन दोनों में क्या है customized software पैगेंगेंगे होते हैं कि हमारे नई इंचनिरिंग मार्केट करके आता हैं तो हम उनके पास जाते हैं उनको अपनी requirements बताते हैं कस्तमाइज सॉफ़वेर्स हमारी रिक्वाइरमेंट्स को मीट कर रहे होते हैं जो हमने उनको बताई होती हैं उसके ओपर काम परफॉर्म कर देते हैं चंद लोग काम करते हैं ग्रूप आफ टीम्स काम करती है या एक आदा जो हमारे पास मौजूद है उसको बनाता है इसी तरह हमारे पास सिसको है और बहुत सारी कंपनी जो है इनको बना रही होती है पैकेज सॉफ़्र्स के अंदर तो उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो समझ में आगी होगी इस लेक्चर को समय लिया होगा आपने वीडियो आपको पसंद आई होगी हम करके बावी रही हो यह होगी होगी हूप। झाल झाल